जिस पुत्र के आने से वर्दान के पापा उस तहखाने से आजाद हो सकते थे लेकिन उस पुत्र के आने का अब पुरा सपना तिवारी परिवार के कोक से उजड़ गया यानि की अब केत की मा नहीं बन सकती है लेकिन वही पर अब साधना का असली रंग रूप अब देखने को मिलेगा क्योंकि आप सबने पिछले ट्रैक तक साधना को एक सीधा सधा इनसान देख रहे थे तब ही वर्दान के सामने बाबा के बताए गए पिछला बात यादों से घेर लिया था तब वर्दान वहाँ पर काफी सोच में पड़ गए थे और कहने लगे थे कि ऐसे कैसे हो सकता है और जो कुछ उस रात हुआ वो उसके बाद वापस कैसे आ सकते हैं और जिसे हम 15 साल से भुलाए बैठे हैं आज क्यों उसका जिक्र दुबारा निकला है वही वर्दान वहाँ पर काफी हैरान हो गए थे और वर्दान वहाँ पर कहने लगे थे कि ये बात सिर्फ मेरे और मां के बीच थी और इस बात को हम केतकी को भी भनक नहीं लगने दूँगा लेकिन बाबा जिस पुत्र के आने के बाद बता कर गए थे आज वो पुरा सपना तिवारी परिवार से उजड़ गया और केतकी के काफी चोट लगने के कारण वो अब मान नहीं बन सकती है अब ऐसे में इस सिरियल की कहानी दिन प्रति दिन काफी भयानक होते जा रही है लेकिन आगे के अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़ें रहिए